दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Math Indians में। आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है algebra, बीजगणित, और यह इस टॉपिक का पार्ट फर्स्ट है। इस वीडियो में हमने विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए algebra के 12 सवालों को लिया हुआ है जिन्हें हम हल करेंगे। अब जैसे प्रश्न नंबर एक है, कह रहा है कि x plus one upon x बराबर पाँच, तो x square plus one upon x square का हमें मान ज्ञात करना है। अब भाई इसका सामान्य तरीका क्या है कि आप यहाँ दोनों पक्षों में ना वर्क कर सकते हो। अब जैसे यहाँ वर्क करोगे तो क्या आ जाएगा, x square plus one upon x square plus two into x into one upon x, और यहाँ हो जाएगा पच्चीस। अब यहाँ x और x cancel, so x square plus one upon x square, दो जाएंगे उधर तो घट जाएंगे, भाई मान आ गया ट्वेंटी थ्री। भाई ये तो हो गया इसका सामान्य तरीका। अब यहाँ एक सिंपल तरीका क्या है कि भाई पाँच का वर्क किया तो पच्चीस आ गया। अब भाई प्लस वाला था तो यहाँ प्लस टू आएगा हमेशा, इधर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। अर्थात आप सीधा वर्क करो और उसमें से दो घटा दो, आपको सीधा ही आंसर प्राप्त हो जाएगा। कब? जब सवाल प्लस वाला हो। और इसी प्रकार अगर सवाल माइनस वाला हो, x minus one upon x equal to five, अब भाई अगर यहाँ वर्क करोगे तो x square plus one upon x square, so यहाँ पर तो माइनस टू आ जाएगा और बराबर पच्चीस, तो यहाँ पे आंसर आएगा ट्वेंटी सेवन। अर्थात अगर माइनस वाला सवाल है तो क्या करना है, स्क्वायर करना है सामने वाली संख्या का और उसमें प्लस टू जोड़ देना है। माइनस वाले में जोड़ना है और प्लस वाले में घटाना है, आपको यहाँ सीधा ही आंसर प्राप्त हो जाएगा। अब प्रश्न नंबर दो है, कह रहा है कि x plus one upon x बराबर चार है, तो हमें x cube plus one upon x cube का मान निकालना है। अब भाई सवाल क्यूब वाला है तो क्या करो, दोनों पक्षों में ना क्यूब कर दो, तो यहाँ क्या हो जाएगा, a cube plus b cube plus three a b into a plus b वाला फॉर्मूला लग जाएगा और बराबर चार का क्यूब चौंसठ। यहाँ x x cancel, अब यहाँ हो जाएगा x cube plus one upon x cube plus three into x plus one upon x का मान चार है और बराबर चौंसठ। आप चार तिया बारह उधर जाएंगे तो चौंसठ माइनस बारह आंसर आ जाएगा बावन। अर्थात x cube plus one upon x cube का मान कितना हो जाएगा, फिफ्टी टू। अब यह हो गया हमारा सामान्य तरीका। अब भाई शॉर्टकट क्या है कि भाई आप सामने वाली संख्या का क्यूब करो माइनस थ्री इंटू वही संख्या, आपको यहाँ सीधा ही आंसर प्राप्त हो जाएगा। माइनस कब करना है, जब यहाँ सवाल प्लस वाला हो। अगर भाई यहाँ माइनस होता तो यहाँ पर माइनस आता, तो उधर जाता तो यहाँ बारह जुड़ जाते। अर्थात अगर सवाल माइनस वाला है तो यहाँ प्लस कर देना है और प्लस वाला है तो माइनस। अब प्रश्न नंबर तीन है, कह रहा है कि x plus one upon x बराबर दो है, तो x की power four plus one upon x की पावर फोर का मान ज्ञात करना है।
अब भाई यहाँ सामान्य तरीका क्या है कि पावर फोर है तो आप एक बार स्क्वायर करो और दोबारा से स्क्वायर कर दो। लेकिन अगर x plus one upon x का मान कभी दो दिया हुआ हो तो भाई x plus one upon x का मान दो तभी हो सकता है जब x का मान एक होगा। भाई x का मान एक तो वन अपॉन एक्स का मान एक हो गया दो। अर्थात यह कंडीशन तभी हो सकती है जब x का मान एक होगा। अब जब हमें x का मान ज्ञात हो गया है तो हम इस प्रकार का मान आराम से ही ज्ञात कर सकते हैं। एक की पावर चार तो एक, और उसका उल्टा वह भी एक, अर्थात आंसर दो आएगा। अब जैसे प्रश्न नंबर चार है, कह रहा है a plus one upon a बराबर दो। अब यहाँ पर है a plus one upon a बराबर दो। यह कंडीशन केवल तभी हो सकती है जब a का मान एक होगा। अब जब हमें a का मान मालूम हो गया है तो a की power five plus one upon a की पावर फाइव हो या भाई यहाँ कोई भी पावर लगी हो, उसका मान हम ज्ञात कर सकते हैं। अब एक की पावर पाँच का मान एक और उसका उल्टा भी एक, अर्थात यहाँ भी उत्तर दो आएगा। अब प्रश्न नंबर पाँच कुछ डिफरेंट है, कह रहा है भाई a plus one upon a plus two बराबर जीरो। सो यहाँ हम a plus one upon a का मान निकालेंगे तो आ जाएगा माइनस दो। भाई ऊपर सवाल में था दो, तो हमने a का मान एक रखा था। अगर a plus one upon a का मान माइनस दो है, यह कंडीशन केवल तभी हो सकती है जब a का मान माइनस एक होगा। भाई a का मान माइनस एक तो वन अपॉन ए का मान भी माइनस एक होगा, माइनस एक माइनस एक माइनस दो हो जाएगा। अब हमें इसका मान निकालना है, सो सबसे पहले हम a plus two का मान निकाल लेंगे। A का मान माइनस वन और प्लस टू आ जाएगा एक। A plus two का मान एक है, अब एक का क्यूब वह भी एक होगा और उसका उल्टा वह भी एक होगा, अर्थात यहाँ भी उत्तर दो आएगा। अब प्रश्न नंबर छह है, कह रहा है कि x square plus one upon x square बराबर तेईस, तो हमें मान निकालना है x cube plus one upon x cube का। अब इस प्रकार के सवाल अक्सर मिल जाते हैं भाई, तो यहाँ क्या करेंगे हम, पहले होल स्क्वायर बना लेंगे। X square plus one upon x square plus two, इधर दो जोड़े और यहाँ भी दो जोड़ दिए, ये बन जाएगा होल स्क्वायर, जैसा हमने प्रश्न नंबर एक में किया था इस प्रकार से, बराबर पच्चीस। तो हमें x plus one upon x का मान ना पाँच मालूम पड़ जाएगा। अभी हमें मान निकालना है x cube plus one upon x cube. अब आप चाहो तो यहाँ होल क्यूब कर लो दोनों पक्षों में, और भाई चाहो तो डायरेक्ट लगा लो, पाँच का cube minus three into five, जो भी संख्या हो उसका क्यूब करो और माइनस थ्री इंटू संख्या प्लस वाले में, सो एक सौ पच्चीस और माइनस पंद्रह क्या आ जाएगा एक सौ दस। अब प्रश्न नंबर सात है, कह रहा है कि x plus one upon x बराबर एक दिया हुआ है, तो हमें मान ज्ञात करना है x square plus three x plus one upon x square plus seven x plus one.
अब भाई यहाँ क्या करो आप LCM ले लो इधर, सो हो जाएगा x square plus one upon x equal to one. इसको थोड़ा और सही कर लो, x square plus one equal to x. अब ध्यान रखना है एक्स स्क्वायर प्लस वन, यहां पर भी है एक्स स्क्वायर प्लस वन, उसका मान क्या रख सकते हैं हम, एक्स रख सकते हैं। सो उसका मान रखो एक्स और ऊपर बचा थ्री एक्स, इसका मान रखा एक्स और साथ में लिखा है सेवन एक्स, यह हो जाएगा हमारा four x upon eight x. अब भाई यहाँ काट दो तो आंसर आ जाएगा एक बटा दो। अब जैसे प्रश्न नंबर आठ है, कह रहा है कि x minus Y बराबर सात दिया हुआ है, तो हमें मान ज्ञात करना है x minus पंद्रह का whole cube minus y minus आठ का होल क्यूब। अब इस प्रकार के अगर सवाल आपको लगाने हैं तो सबसे पहले क्या करो भाई, x minus पंद्रह को ना आप कुछ मान लो, हमने a मान लिया, y minus eight को ना आप b मान लो। अब यहां से आप x का मान निकालो, आ जाएगा a plus fifteen, और यहां से y का मान निकालो, आ जाएगा b plus eight. अब ना ये वाले मान आप इधर रख दो, x minus Y, सो हो जाएगा a plus पंद्रह माइनस बी माइनस आठ, y का मान घटाया और बराबर है सात। यहां से अगर भाई मान निकालोगे तो a minus B का मान जीरो आ जाएगा, पंद्रह में से आठ गए सात और सात और सात कैंसिल हो जाएंगे। अब इसको हमने a माना है, इसको माना है b, अर्थात हमें मान निकालना है a cube minus b cube का। अगर a minus B का मान शून्य है तो a cube minus b cube का मान भी शून्य होगा, क्योंकि यहां से a बराबर b आ जाएगा। यहां भाई रखोगे तो मान आ जाएगा शून्य। अब जैसे प्रश्न नंबर नौ में लिखा हुआ है x बराबर two plus under root three. अब भाई यह सवाल संयुग्मी वाला है, अगर x का मान है two plus under root three तो वन अपॉन एक्स का मान हो जाएगा two minus under root three. भाई संयुग्मी में अगर यह वाला मान प्लस का है तो वन अपॉन वाला मान माइनस का हो जाएगा। अभी हमें मान निकालना है under root x plus one upon under root x, तो यहां पर हम लिख सकते हैं under root x plus one upon under root x का होल स्क्वायर बराबर भाई क्या हो जाएगा, x plus one upon x और प्लस टू, चूंकि आगे वाले ए और बी कैंसिल हो जाएंगे। अब यहां से under root x plus one upon under root x का होल स्क्वायर बराबर, अब x का मान क्या है two plus under root three और वन अपॉन एक्स का मान two minus under root three और प्लस टू, या दोनों कैंसिल हो जाएंगे, two plus two plus two six आ जाएगा। हमें मान निकालना है under root x plus one upon under root x, मान आ जाएगा अंडर रूट छः।
अब जैसे प्रश्न नंबर दस है, कह रहा है कि पाँच एक्स प्लस नौ वाई बराबर पाँच दिया हुआ है, एक सौ पच्चीस एक्स क्यूब प्लस सात सौ उनतीस वाई क्यूब बराबर एक सौ बीस दिया हुआ है और हमें मान निकालना है एक्स वाई का। सिंपल भाई क्या करना है, इसका ना हमें घन कर देना है, होल क्यूब। अब यहाँ आप होल क्यूब करोगे तो क्या बन जाएगा, पाँच एक्स का क्यूब प्लस नौ वाई का cube plus three into five x into nine y और यहाँ हो जाएगा five x plus nine y और बराबर एक सौ पच्चीस। अब यह संख्या यह संख्या भाई सेम सेम हो जाएगी, इसका क्यूब करोगे यह आ जाएगा, इसका क्यूब ये वाला, अर्थात इसका मान हो गया एक सौ बीस। यहाँ पाँच तिया पंद्रह नामा एक सौ पैंतीस वाई, एक सौ पैंतीस एक्स वाई और इसका मान है पाँच, बराबर आ जाएगा एक सौ पच्चीस। अब यह संख्या इधर जाएगी तो यहाँ बचेंगे पाँच, सो एक्स वाई बराबर क्या हो जाएगा पाँच, और यह संख्या बटे में जाएगी तो पाँच गुणे एक सौ पैंतीस, भाई पाँच पाँच कैंसिल, एक्स वाई का मान आ जाएगा एक बटा एक सौ पैंतीस। अब प्रश्न नंबर ग्यारह है, लिखा है अंडर रूट छः गुणे अंडर रूट पंद्रह बराबर एक्स गुणे अंडर रूट दस। अब भाई संख्याएं रूट में है तो आप गुणा कर दो, पंद्रह छक्का नब्बे, लेकिन भाई संख्या रूट के अंदर लिखी जाएगी तो एक्स गुणे अंडर रूट दस, सो एक्स बराबर क्या हो जाएगा अंडर रूट नब्बे और बटे दस, दोनों संख्याएं रूट में है, हमने एक ही साथ लिख ली, सो एक्स बराबर क्या आ जाएगा अंडर रूट नौ, सो हमारा एक्स का मान हो जाएगा प्लस माइनस तीन, नौ का वर्गमूल। अब प्रश्न नंबर बारह है, कह रहा है कि x plus Y बराबर पंद्रह है तो x minus दस का whole cube plus y minus पाँच का होल क्यूब का हमें मान ज्ञात करना है। अब यह सवाल भी प्रश्न नंबर आठ की तरह ही है, क्या करना है, इसको आप मान लो ए और इसको मान लो बी, सो यहाँ हो जाएगा x minus दस बराबर ए, सो एक्स बराबर ए प्लस दस, यहाँ y minus पाँच को हमने b माना है, सो y बराबर हो जाएगा b plus five. अब यहाँ पे x plus Y में ना x और y के मान रख लो, सो यहाँ आ जाएगा a plus दस plus b plus five equal to पंद्रह, दस और पाँच पंद्रह भाई कैंसिल हो जाएंगे, आ जाएगा a plus B बराबर ज़ीरो। अब यहाँ आ गया a minus B, a बराबर आ गया माइनस बी, और हमें मान निकालना है a cube plus b cube का, ए क्यूब और बी का मान रख दो आप माइनस ए, सो यहाँ हो जाएगा माइनस क्यूब, मान आ जाएगा ज़ीरो।